नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
गुजरात पुल हादसे पर cm Hemant ने जताया दुख। गुजरात के मोरबी में पुल गिरने से हुए हादसे में अब तक 132 लोगों की मौत हो गई है, जबकि हादसे में बड़ी संख्या में लोग घायल हुए हैं। इस हादसे के बाद एनडीआरएफ की टीमों को मौके पर मौजूद कर दिया गया है। इसके अलावा नेवी और एयरफोर्स की टीमों को मोरबी के लिए रवाना कर दिया गया है। मरीन कमांडोज को बचाव राहत कार्य के लिए भेजा गया है। बताया जा रहा है कि मरने वालों में 40 बच्चे शामिल हैं, जबकि इस हादसे में अब तक 177 लोगों को बचा लिया गया है। इस हादसे को लेकर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री ने इस हादसे पर गहरा दुख जताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुर्घटना में मरने वालों में से प्रत्येक के परिजनों को दो दो लाख रुपए अनुग्रह राशि की घोषणा की है। इसके साथ ही देश भर के आला नेताओं ने भी इसको लेकर अपनी संवेदना प्रकट की है। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट कर गुजरात में हुए हादसे पर अपनी संवेदना प्रकट की। उन्होंने दुख प्रकट करते हुए अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि गुजरात के मोरबी में नदी पर बने ब्रिज के टूटने से कई लोगों के हताहत होने की दुखद खबर मिली है। परमात्मा से हादसे में हताहत हुए लोगों की कुशलता की कामना करता हूं। अपनी पार्टी का विवाद सुलझाने के लिए cm Hemant लेंगे कड़ा फैसला। Jharkhand की सत्ता पर काबिज झामुमो का विवाद जन्मभूमि धनबाद में इस कदर बढ़ गया है कि इसे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी नहीं सुलझा पा रहे हैं। बता दें, हेमंत सोरेन ने अपने दूत के रूप में पार्टी महासचिव गोविंद पांडे को इसे सुलझाने के लिए लगाया था। दो बार उन्होंने पंचायती की, लेकिन विवाद नहीं सुलझा। अब खुद हेमंत सोरेन विवाद सुलझाने के लिए मोर्चा संभालेंगे। इस विवाद के कारण झामुमो की साख यहां गिर रही है। संभावना है कि महापर्व छठ के बाद अब हेमंत सोरेन इस मामले में कोई कठोर निर्णय ले सकते हैं। बता दें, विधायक मथुरा प्रसाद महतो के चुनाव क्षेत्र टुंडी विधानसभा क्षेत्र से झामुमो जिला अध्यक्ष रमेश टुडू भी टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। पिछले चुनाव में टुडू ने दावा ठोका था, लेकिन नेतृत्व से इसे गंभीरता से नहीं लिया था। Chandra grahan 8 November ko बड़ी अनहोनी की आशंका। Chandra grahan 8 नवंबर 2022 मंगलवार को लग रहा है। भारत में यह पूर्ण Chandra ग्रहण होगा। Chandra grahan 2022 देश के कई इलाकों में देखा जा सकेगा। ग्रहण के 12 घंटे पहले से 12 घंटे बाद तक सूतक काल का प्रभाव माना गया है। कुछ ज्योतिषविद Chandra ग्रहण पर चौंकाने वाली जानकारी दे रहे हैं। उनके मुताबिक Chandra ग्रहण से प्रकृति के व्यवहार में बहुत हद तक बदलाव देखा जाएगा। पृथ्वी पर रहने वाले अधिकतर जीव जंतु ग्रहण की चपेट में आएंगे। Chandra ग्रहण पर चंडाल दोष लगने की आशंका भी जताई गई है, जिससे कई राशियों के जातकों के जीवन में उथल-पुथल आ सकता है। बता दें, भारत में Chandra ग्रहण मंगलवार 8 नवंबर को शाम 5 बजे से 6 बजे तक Ranchi, पटना, कोलकाता, गुवाहाटी, कोहिमा, नई दिल्ली, बेंगलुरु, नागपुर और मुंबई समेत कई शहरों में देखा जा सकेगा।
Jharkhand में तबाही मचाने की तैयारी, बड़े पैमाने पर हथियार मिला। बूढ़ा पहाड़ में चल रहे स्पेशल दौरान सोमवार की सुबह लातेहार थाना उलो और पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। माओवादियों के द्वारा छुपा कर रखे गए बम, राइफल एवं भारी मात्रा में गोली बरामद की गई। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन पुलिस लाइन में प्रेस वार्ता कर बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि बुढ़ा पहाड़ के आसपास के इलाका में माओवादी भ्रमणशील होने की योजना बना रहे हैं। माओवादियों का उनका मुख्य मकसद पूर्व से बंकरों में छिपा कर रखे गए अत्याधुनिक हथियार, गोला बारूद और आईडी प्राप्त कर उनका इस्तेमाल नए स्थापित तीसिया, नावाटोली एवं झालू डेडा पुलिस कैंप में तैनात सुरक्षा बलों के खिलाफ करना है। बूढ़ा पहाड़ में पिछले डेढ़ माह से सफलतापूर्वक चलाए गए अभियान के बाद बूढ़ा पहाड़ में सक्रिय सभी भाकपा माओवादी अपनी तीन दशक से गढ़ को छोड़कर फरार होने की विवश हो गए थे। Jharkhand के ऐतिहासिक स्थलों पर ठहरने की खास व्यवस्था। 15 नवंबर 2022 को Jharkhand 22 साल का होने जा रहा है। इन 22 सालों में राज्य ने अनेक उपलब्धियां हासिल की है। इनमें से पर्यटन भी एक है। बता दें, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सभी सरकारों ने कई कदम उठाए और उसके नवीकरण पर ध्यान दिया। इसी का परिणाम है कि साल दर साल Jharkhand में आने वाले पर्यटकों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। राज्य सरकार के आंकड़े के माने तो 2000 में Jharkhand आए देशी पर्यटकों की संख्या केवल तेईस हज़ार नौ सौ इक्यानवे और विदेशी पर्यटकों की संख्या एक सौ बहत्तर थी। इसके बाद के वर्षों में पर्यटकों की संख्या में सैकड़ों गुना का इजाफा हो गया है। लेकिन वर्ष 2011 तक देशी पर्यटकों की संख्या बढ़कर एक करोड़ पैंतालीस लाख अस्सी हज़ार तीन सौ सतासी और विदेशी पर्यटकों की संख्या सतासी हज़ार पाँच सौ इक्कीस पहुँच गई है। वहीं वर्ष 2019 में राज्य में आने वाले देशी पर्यटकों की संख्या तीन करोड़ पचपन लाख अस्सी हज़ार सात सौ अड़सठ हो गई है। एनसीसी कैडेटों को सेना भर्ती में स्थान दिलाने के लिए खीरू महतो करेंगे प्रयास। बुड्डू स्थित पंच परगना किसान कॉलेज परिसर में एनसीसी इकाई द्वारा स्वागत समारोह का आयोजन किया गया। मौके पर राज्यसभा सांसद खीरू महतो शामिल हुए। इस अवसर पर एनसीसी के प्रभारी और इंटर प्रभारी प्राचार्य रामाधरन साहू ने श्री महतो को बुक्के और साल उड़ाकर सम्मानित किया। उनके सम्मान में एनसीसी के कैंडिडेटों ने उन्हें परेड से सलामी देकर स्वागत किया और एनसीसी कैंडिडेटों को सेना में भर्ती के लिए नौकरी में आरक्षण देने की मांग को लेकर एक ज्ञापन सौंपा। इस स्वागत समारोह में सांसद खीरू महतो ने अपने संबोधन में कहा है कि ग्रामीण सुदूर क्षेत्र पंच परगना किसान कॉलेज में रविवार छुट्टी के दिन भी एनसीसी का आभास सराहनीय कदम है। मैं सदन से मांग करूँगा कि एनसीसी के प्रशिक्षित युवाओं को सेना में भर्ती के लिए नौकरी में स्थान मिले। उन्होंने आगे कहा, राष्ट्र की शक्ति युवा शक्ति ही है। युवाओं को राष्ट्र प्रेम और अच्छे नागरिक बनने की दिशा में सकारात्मक कार्य करना चाहिए।
बुड्डू में छठ व्रतियों ने उगते सूरज को दिया अर्घ। बुड्डू सहित पूरे पंच परगना क्षेत्र में बड़ी संख्या में छठ घाटों पर छठ व्रतियों ने सपरिवार पहुंचकर डूबते और उगते सूरज को अर्घ दिया और परिवार के शांति समृद्धि की कामना की है। बुड्डू स्थित सूर्य मंदिर के सूर्य सरोवर में हजारों की संख्या में छठ व्रत रखने वाले लोग पहुंचे और डूबते सूरज को दीप प्रज्वलित और सूर्य को अर्घ दिए। इस मौके पर वरिष्ठ राजनीति परिवार से जुड़े प्रशासनिक अधिकारी एवं सभी वर्ग के लोग मौजूद थे। संस्कृति विहार की ओर से श्रद्धालु भक्तों को लाइटिंग पूजा करने की सभी व्यवस्था कराई गई थी। रोमन चर्च में एक सौ छियानवे बच्चे ने आध्यात्मिकता में दृढ़ रहने का लिया संकल्प। रविवार को रोमन कैथोलिक चर्च में कैथोलिक परिवार के आध्यात्मिक रूप में समझदार एक सौ छियानवे बच्चे बच्चियों को क्रूसवीर, सूरवीर, उम्मीदवार और प्रार्थी की उपाधि फादर यूनिज एक्का द्वारा दिया गया। चारों स्तर के बच्चे बच्चियों को अपने जीवन में हमेशा चार चीजें प्रार्थना, परम प्रसाद, बलिदान और प्रेरिताई के लिए संकल्पित रहने के लिए प्रतिज्ञा दिलाया गया। उपाधि प्राप्त सभी बच्चे बच्चियों ने अपने जीवन में आध्यात्मिक रूप में मजबूत रहने के लिए समर्पण की प्रार्थना, भक्तिमय तरीके से ईश्वर के नाम पर परम प्रसाद ग्रहण करना, स्वयं के अलावा औरों की जीवन की खुशहाली के लिए जीने का प्राण लिया और अपने व औरों को ईश्वर पर विश्वास करने के लिए प्रेरित कर जीवन में प्रगति की ओर बढ़ने का संकल्प भी लिया है। गढ़वा में छठ पूजा के लिए परिवार पहुंचा घाट, घर में लटकी मिली मासूम बेटी की लाश। गढ़वा जिले के मेराल थाना क्षेत्र के कजराठ गांव निवासी रमेश चौधरी की पुत्री गुड्डी कुमारी चौदह वर्षीय संदेहास्पद परिस्थिति में मौत हो गई। उसका शव घर में ही ओढ़नी के फंदे से झूमता हुआ मिला है। घटना रविवार की रात की है। मृतका के स्वजनों के अनुसार रविवार की रात में घर के सभी लोग छठ घाट पहुंच गए थे, जबकि गुड्डी कुमारी घर में अकेली थी। गुड्डी ने स्वजनों से कुछ देर बाद छठ घाट पर आने की बात कहा था, लेकिन वह छठ घाट पर नहीं गई। रात करीब नौ बजे गुड्डी के पिता रमेश चौधरी घर पहुंचे तो गुड्डी को ओढ़नी के फंदे से झूलता हुआ पाया, उसकी मौत हो चुकी थी। गुजरात के मोरबी पुल हादसे में 132 लोगों की मौत। गुजरात के मोरबी में रविवार को भयानक पुल हादसे में अब तक 132 से अधिक लोगों की मौत हो गई है। इस दुर्घटना में मरने वालों में बच्चे और महिलाएं सबसे अधिक हैं। एनडीआरएफ की अगुवाई में यहां राहत और बचाव कार्य युद्ध स्तर पर चलाया जा रहा है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, रघुवर दास, बाबूलाल मरांडी, दीपक प्रकाश समेत कई भाजपा नेताओं ने मोरबी पुल हादसे पर संवेदना और गहरा दुख जताया है। बता दें, गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल ने मृतकों के परिवार को चार लाख रुपए मुआवजा की घोषणा की है, जबकि प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ ने भी मरने वालों के आश्रितों के लिए प्रधानमंत्री राहत कोष से दो लाख रुपए की अनुग्रह राशि की घोषणा की है। अधिकारियों के मुताबिक गुजरात के मोरबी में माछू नदी पर बना करीब सौ साल पुराना पुल रविवार शाम ढह गया, जिससे ऊपर पर खड़े कई लोग पानी में गिर गए।
Jharkhand के लोगों के बीच 1200 करोड़ बांटने का ऐलान। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य के 30 लाख परिवारों को बड़ी खुशखबरी दी है। सुखाड़ प्रभावित किसान परिवारों को फौरी तौर पर पैंतीस सौ रुपये प्रति परिवार अग्रिम सूखा राहत राशि दी जा रही है। आपदा प्रबंधन की महत्वपूर्ण बैठक के बाद प्रदेश के कुल 22 जिलों के 226 प्रखंड सूखाग्रस्त घोषित किए गए, जिन्हें सरकार प्राथमिकता के आधार पर मदद उपलब्ध कराएगी। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में मुख्यमंत्री ने ये अहम घोषणा करते हुए कहा है कि राज्य के 30 लाख से अधिक सुखाड़ प्रभावित किसान परिवारों के जीवन यापन के लिए सरकार लगभग 1200 करोड़ रुपए खर्च करेगी। विवादित बयान पर कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष जलेश्वर का यू टर्न। कांग्रेस के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह बाघमारा के पूर्व विधायक जलेश्वर महतो ने अपने विवादित बयान पर यू टर्न ले लिया है। ब्राह्मण जाति पर कसाई खाना चलाने का बयान देकर विवादों में घिरे जलेश्वर ने अब ब्राह्मणों से माफी मांग ली है। गौरतलब है कि बीते गुरुवार को माटीगढ़ा में गोवर्धन पूजा के अवसर पर आयोजित एक कार्यक्रम में जलेश्वर ने कहा था कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गोमांस की तस्करी अपने देश हिंदुस्तान से होती है। वहीं जितने भी बड़े बड़े ऑटोमेटिक कसाई खाने हैं, उनका संचालन ब्राह्मण जाति से जुड़े लोग कर रहे हैं और नाम ईसाई का बदनाम किया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.